श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, रविवार की रात मात्र नाभि को छूकर बोल देना यह एक शब्द, जिंदगी भर पैसों की कमी नहीं होगी। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे उपाय के बारे में जिसे माला माल बना जा सकता है, जीवन की आर्थिक समस्याओं को खमा-, समाप्त किया जा सकता है और सभी प्रकार की जीवन की जो भी समस्या आ रही हैं उन्हें भी समाप्त किया जा सकता है। दोस्तों, जो नाभि होती है, नाभि को हमारे शरीर का एक महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। कहा जाता है कि नाभि ही वही हिस्सा है जो हमारे शरीर को पोषक देती है, हमारे शरीर की हर चीज़ों को कार्यरत करती है। ऐसे में दोस्तों नाभि से कुछ उपाय भी जुड़े हुए हैं जिन्हें करना शुभ माना जाता है, बेहद ज़रूरी माना जाता है। मान्यता है कि इन उपायों को करने से बहुत अच्छा लाभ भी प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों आज की यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही कारगर सिद्ध होगी। जानकारी अगर थोड़ी भी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखिएगा। तो दोस्तों आज रविवार का दिन है और किसी भी रविवार की रात्रि को आप सभी इस उपाय को कर सकते हैं, बहुत ही कारगर सिद्ध होगा। रविवार की रात्रि में सिर्फ आप लोगों को मात्र जो दिया बत्ती का टाइम होता है छः से सात बजे के करीब का, उस टाइम पर आप लोगों को मात्र अपनी नाभि को एक जगह पर आपको बैठ जाना है और अपनी नाभि को आप लोगों को छूना है अपनी अनामिका उंगली से, और फिर आप लोगों को मात्र इस शब्द को बोलना है, ओम भुजा वंदने सदा नमः, ओम भुजा वंदने सदा नमः। दोस्तों इस शब्द को आप लोगों को बोलना है, अर्थात इस शब्द का मतलब है कि हे भगवान, हमारे जीवन की आर्थिक समस्याओं को आप सभी खत्म करें और जीवन में आ रही जो समस्या है उन्हें समाप्त करें। दोस्तों ये शब्द भगवान श्री विष्णु जी को बहुत ही प्रिय होता है और आप सब इस कार्य को कीजिएगा, बहुत अच्छा आपको लाभ प्राप्त होगा। इस कार्य को करते ही आप लोगों को कुछ एक या दो दिन के बाद में ही आपको इससे लाभ प्राप्त दिखने शुरू होंगे। तो आप सब इसको जरूर कीजिएगा। साथ ही वीडियो पसंद आए हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्ते।